दोस्तो नमस्कार जैहिंद। टीम इटियाई से मैं अर्जुन आप सभी का इस अनिवारे विश्लेशन में हार्दिक सागत और अभिनंदन करता हूँ। खेसारी लाल यादो के एक बेखौफ और अमर्यादित बयान को आपसे अक्छर सा साजा करता हूँ। दरखल पिछले दिनों खेसारी लाल ने अपनी बेटी और परिवार पर केंदरित एक बेहुदेगी का जवाब देते हुए खुले आम न्यूज चैनल्स, अख़बारों और यूट्यूब पर वीडियो बनाने वाले कंटेंड क्रियेटर्स को धमकी दे दी। उन्होंने धमकी देते हुए कहा कि यदि किसी ने मेरे खिलाब निगटी नूज चापी तो मैं या मेरे लोग उसके पूरे खांदान को नहीं छोडेंगे आगे उन्होंने कहा कि मेरी पोटो इस्तेमाल करने से पहले या मेरा नाम लेने से पहले एक बार मेरी परमेशन ले नहीं तो मैं आपके चैनल को कहां तक लेकर जाओंगा इसका आप सभी को अंदाजा नहीं है आपके चैनल को उडाने में मुझे बिलकुल भी वक्त नहीं लेगेगा और पूरे खांदान को इसी मैटर में मैं घसीट लूँगा दोस्तों सच कहूं तो जब भरष शर्मा जी कारों की विधा में मैं लीन हो जाता हूं तो यका यक भोजपूरी को ले करके पुनष्च गौरवानवित महसूस करता हूं लेकिन आज की परिष्टितियां देख करके मैं बड़ा दुखी और बड़ा कुपित हूं वास्तों में भोजपूरी इंडस्री जातिगत गीत दो अश्लीलता की बातें जुमला नहीं तो क्या हैं? कभी पवन अक्षारा को बोलेगा, कभी खिसारी नील कमल को बोलेगा, कभी प्रियंका सिंग शेर्पी राज को बोलेगी? क्या है ये सब? बिलकुल बकवास, बिलकुल बकवास. खेर मेरा एक ही सवाल है क्या यूही इन फूहड गानों को हम सब सुनते रहेंगे क्या घर और परिवार में इन सारवजनिक स्थानों पर हम सभी इनी भोजपुरी के गानों में ठुमके लगाते फिरेंगे क्या ब्लोंडिया लंदन से आतिर रहेंगी क्या लीची को किसी और सेंस से परोसा जाएगा क्या पांडे जी को चुम्बन प्रभारी बनाया गया है क्या यूही बंगाल क्यों बंगली निया कह करके उपहासित किया कर जायागा यकिनन भोजपुरी मेरे रग रग में रचा और बसा है पर इस तरह भोजपुरी का मर्दन कत्य यतोचित नहीं है बाकी आप सब के अपने वक्तिकत विचार क्या है मुझे कमेंट सेक्षन में चलूर बताएं